Hello students, welcome to AffairsCloud Learn to Lead. My name is Vikas Rana. So students, हमारी एक एप्लीकेशन है कैरियर क्लाउड्स के नाम से, जो कि आप डाउनलोड कर सकते हैं थ्रू प्ले स्टोर। ये एप्लीकेशन एंड्रॉयड फ़ोन्स के लिए अवेलेबल है। Once you have downloaded, log in through your Gmail ID and आपको होम पेज पे ट्रांसफर कर दिया जाएगा। आप होम पेज पे देखेंगे आपको जो भी कोर्स ऑफर किए जाते हैं हमारे द्वारा एंड जो आपने कोर्स परचेज किया हुआ है। अगर आप विकास 10 का कोड यूज करते हैं तो आपको स्ट्रेट अवे 10% का डिस्काउंट मिल जाएगा। बट हमारा कोर्स इतना बेटर क्यों है, why we think कि हमारा course one of the best course है in the industry for preparing for current affairs, क्योंकि हम Current Affairs डेली बेसिस पे प्रोवाइड करते हैं, जिसमें से डेली बेसिस पे आपको 20 क्वेश्चंस की क्विज प्रोवाइड की जाएगी जो आपकी रिवीजन में बहुत हेल्प करेगी। एक पीडीएफ प्रोवाइड की जाएगी डेली बेसिस पे of the current affairs of that particular day. Similarly weekly basis पे आपको 50 क्वेश्चंस की क्विज और PDF of compiled current affairs of week and monthly basis पे आपको एक टॉप 100 Current Affairs की पीडीएफ प्रोवाइड करी जाएगी जो उस पूरे महीने का Current Affairs का जिस्ट होगा, जो प्रिपरेशन में रिवीजन पर्सपेक्टिव से बहुत इंपॉर्टेंट होता है। आपको लगेगा हम सिर्फ इतना प्रोवाइड करते हैं, लेकिन नहीं, हम इंग्लिश के साथ साथ आपको Hindi में भी ये सारी चीजें प्रोवाइड करते हैं। Not just this, हम आपको बैंकिंग अवेयरनेस के भी Current Affairs प्रोवाइड करते हैं, बैंकिंग से रिलेटेड क्वेश्चंस भी डिस्कस कराते हैं ताकि आपकी रिवीजन हो सके फॉर बैंकिंग एग्जाम। इसी के साथ साथ हम एक नई तरीके की पीडीएफ्स आप सभी के लिए लाए हैं, एक इंटरेस्टिंग वे ऑफ लर्निंग, वो है इंफोटेनमेंट इन्फोग्राफिक्स। बड़ा ही मजेदार तरीके से आप इनको एंजॉय करते हुए पीडीएफ्स को पढ़ सकते हैं, तो इनको जरूर चेक कीजिएगा। इसी के साथ साथ हम आपको 20 टॉपिक वाइज Current Affairs भी रिवाइज कराते हैं डेली बेसिस पे। डेली एक एक टॉपिक की वीडियो आती है हमारे यूट्यूब चैनल पे, जो 20 टॉपिक्स हैं, जैसे apps and web portals, important days, books and authors, आपके national affairs, international affairs, sports, defence, awards, इन सभी टॉपिक्स को हम मंथली बेसिस पे कवर करते हैं। एंड डेली हमारे यूट्यूब चैनल पे आपकी daily videos, monthly videos, weekly videos, topic wise videos, ये सब कवर करा जाता है, जो बहुत हेल्पफुल रहता है प्रिपरेशन के लिए। So I think this is the best course that you can find for current affairs on internet. Apart from this friends, आप जैसा मैंने बताया विकास कोड टेन, विकास 10 कोड को अगर आप यूज करेंगे। हेलो स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप सब? I hope आप सब अच्छे होंगे। तो दोस्तों, आज की वीडियो में हम कुछ 6 अगस्त के बहुत ही इंपॉर्टेंट Current Affairs डिस्कस करेंगे। ये सेशन आपके लिए काफ़ी हेल्पफुल रहेगा, तो एंड तक ज़रूर देखिएगा। इसी के साथ साथ friends, motivational quote of the day है, don't ignore your own potential. आप जानते हैं कि आपका पोटेंशियल क्या है, आप क्या चीज़ को अचीव करने का लेवल रखते हैं। किसी के दूसरे की बातों में आकर या फिर किसी भी सिचुएशन की वजह से अपने पोटेंशियल को इग्नोर नहीं करना चाहिए हमें। हमारा जो फोकस बना हुआ है किसी गोल पर, हमेशा उस पर रखिए और अपने पोटेंशियल को कभी कम नहीं आंकना चाहिए।
इसी के साथ साथ आप हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। अगर आपको प-, हमारी वीडियोस पसंद आ रही हैं कि जो कंटेंट हम आपको डेली बेसिस पे प्रोवाइड कर रहे हैं, तो वीडियो को लाइक कर सकते हैं। इसी के साथ साथ फ्रेंड्स, हमारा टारगेट मैं आपको बता चुका हूँ, पंद्रह हज़ार व्यूज़ का डेली वीडियोस पे हमारे आने चाहिए। इसके लिए आपको हमारी मदद करनी पड़ेगी। आप क्या कर सकते हैं, दो से तीन व्हाट्सएप ग्रुप पे डेली इस वीडियो को शेयर कीजिए। आप अपने रिलेटिव्स पे, अपने कज़न्स को, अपने फ्रेंड्स को, उनको बताइए कि AffairsCloud कितना अच्छा यूट्यूब चैनल है और यहाँ पे कितने अच्छे तरीके से Current Affairs प्रोवाइड करे जाते हैं। ये एक वन स्टॉप सॉल्यूशन रहेगा आपके Current Affairs के लिए। एंड I assure you कि जो भी मेरे से बच्चे Current Affairs डेली बेसिस पे पढ़ते हैं, जो नोट्स बनाते हैं, जो होमवर्क करते हैं, उनको Current Affairs सारे टिप्स पे याद होंगे। उनको एग्जाम में कोई भी Current Affairs उठा के दे देना, उनको सब कुछ याद होगा। इतनी मैं गारंटी लेता हूँ अपने बिहाफ पे, ठीक है। इसी के साथ साथ फ्रेंड्स, अगर आपको सेशन अच्छा लग रहा है तो कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। इससे हमें मोटिवेशन मिलती है, हमें मोटिवेशन मिलेगी कि हम और अच्छा काम आगे करें, ठीक है। इसी के साथ साथ फ्रेंड्स, कल की वीडियो के जो होमवर्क क्वेश्चंस थे उनका आंसर यहाँ पे अवंतिका शर्मा एंड हितेश भट्ट दोनों ने बहुत सही आंसर दिए हैं, दोनों करेक्ट आंसर हैं। So best of luck to both of you guys. I hope आप जो भी एग्जाम के लिए प्रिपेयर कर रहे हैं फ्यूचर में, वो दोनों आपके लिए क्लियर हो गए, ठीक है। बस मेहनत करते रहिए और लगे रहिए। Hard work pays off, hard work कभी खराब नहीं जाता। चलिए स्टार्ट करें। युद्ध अभ्यास, युद्ध अभ्यास, ये युद्ध अभ्यास किन दो कंट्रीज के बीच में कराई गई एक्सरसाइज है? India and United States of America. अभी ये युद्ध अभ्यास कब होगा? अक्टूबर 2022 में ये एक्सरसाइज कंडक्ट कराई जाएगी। कहाँ पे कराई जाएगी ये पूछा जा रहा है। देखो, इंडिया में ये एक्सरसाइज कंडक्ट कराई जाएगी अक्टूबर में, और इंडिया में भी कहाँ पर? उत्तराखंड में, ठीक है, उत्तराखंड में। इससे पहले जो आपकी एक्सरसाइज कराई गई थी वो कराई गई थी अलास्का में, यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका में, जो 2021 में रखाई गई थी। अब जो 2022 में होगी अक्टूबर में, वो इंडिया के उत्तराखंड में होगी, ठीक है, याद रखिएगा। तो correct option option B. Next question, which organisation test fired indigenously developed laser guided ATGMs, anti tank guided missiles? Friends, थोड़ा सा मेरा गला भी खराब है तो थोड़ी सी आवाज़ कम रहेगी आज की वीडियो में। सो आ एक दो वीडियोस के लिए थोड़ा सा एडजस्ट करना पड़ेगा आपको, ठीक है। चलिए, अभी रिसेंटली किस ऑर्गेनाइजेशन ने टेस्ट फायर की एंड डेवलप की indigenously developed laser guided anti tank guided missiles को? तो आपको याद रखना है, हम बात कर रहे हैं डीआरडीओ की। डीआरडीओ ने टेस्ट किया और डेवलप किया laser guided anti tank guided missiles को, ठीक है। ये आपकी किस टैंक से टेस्ट की गई? मेन बैटल टैंक से इसको टेस्ट किया गया, जिसका नाम है अर्जुन। ऑलराइट, तो ऑर्गेनाइजेशन का नाम ही पूछा गया आपसे यहाँ पे, बी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा।
नेक्स्ट पे आते हैं, What is the name of the satellite developed by 750 girls across 75 rural schools to be launched by ISRO? एक बहुत अच्छी न्यूज़ फ्रेंड्स आपको याद रखनी है, पूछा जा सकता है वो किस कंट्री का झंडा होगा जो स्पेस में भेजा जाएगा और स्पेस में अनफोल्ड किया जाएगा उसको, वो इंडिया का ट्राई कलर होगा, ठीक है, जिसको स्पेस में भेजा जाएगा, इसरो उसको स्पेस में भेजेगा एंड उसको अनफोल्ड किया जाएगा as a seventy fifth year of independence को सेलिब्रेट करने के लिए इसकी एनीवे, ठीक है। इसी के साथ साथ आपको याद रखना है इसरो के द्वारा एक smallest and lightest commercial rocket को डेवलप किया गया इसरो के द्वारा, जिसको स्पेस में भेजा जाएगा और यही स्पेस में जाएगा आपके। इसी के साथ साथ आपके 750 गर्ल्स ने जो आपके 750 रूरल स्कूल से जो एक सैटेलाइट डेवलप की है उसको भी लेके जाएगा और उस सैटेलाइट का नाम क्या रहेगा? आज़ादी सेट, ठीक है, Azadi set. Moving on, what is the repo rate after the August 2022 monetary policy committee meeting? क्या रहेगा मॉनेटरी पॉलिसी मीटिंग के बाद जो हमारा रेपो रेट वो है 5.4% का। चलिए नेक्स्ट, किस कंट्री ने अभी कंडक्ट कराया उसका largest ever military exercise around Taiwan? अभी अगर आप फॉलो करते हैं इंटरनेशनल न्यूज़ को तो आपने सुना होगा कि नैन्सी पेलोई, नैन्सी पेलोसी ये यूएस की एक स्पीकर है, ठीक है, यूएस हाउस स्पीकर है नैन्सी पेलोसी, ये ताइवान विजिट पे गई। दो चाइना ने इनको बोला कि अगर आप ताइवान, ताइवान में विजिट करते हैं तो बहुत कॉन्सिक्वेंस आपको फेस करने पड़ेंगे। स्टिल इसके बावजूद नैन्सी पेलोसी ताइवान विजिट की और जैसे ही उन्होंने ताइवान में विजिट किया उसके बाद से आपने देखा होगा कि चाइना एक बहुत एग्रेसिव मोड पे आ गया और उन्होंने अपनी लार्जेस्ट एवर मिलिट्री एक्सरसाइज को लॉन्च कर दिया। इवन इनकी काफ़ी सारी 4 से 5 रॉकेट जापान के स्पेशल इकोनॉमिक जोन में भी लैंड करे हैं। तो करेक्ट ऑप्शन यहाँ पे ऑप्शन बी। चलिए अब आ जाते हैं फ्रेंड्स कुछ न्यूज़ पर। सबसे पहले हम न्यूज़ बात करेंगे सेंटर के द्वारा एक state university research excellence scheme launch की गई to create robust research and development ecosystem. अगर आपको याद हो तो नीति आयोग के द्वारा एक रिपोर्ट रिलीज की गई थी जिसमें बताया कि इंडिया सबसे पीछे है, वो लीस्ट इन्वेस्टमेंट करता है इन रिसर्च एंड डेवलपमेंट में। इसी के साथ साथ आपको याद होना चाहिए कि एक रिसर्च एंड डेवलपमेंट पॉलिसी को अपने माने अपनाने वाली वो पहली स्टेट कौन सी बन गई थी? कर्नाटका। और अब क्या आया है नया रिसर्च एंड डेवलपमेंट से रिलेटेड कि सेंटर ने एक state university research excellence scheme launch की है जो robust research and development ecosystem को बनाने की बात की गई। क्या नाम रहेगा उसका? सर्ब श्योर। सर्ब क्या है? Science and engineering research board, और श्योर क्या है? स्टेट यूनिवर्सिटी रिसर्च एक्सीलेंस, ठीक है, ताकि रिसर्च में बढ़ावा दिया जा सके। और मैंने आपको बताया है कोई चीज़ की रिसर्च होती है किसी सेक्टर में तो उस सेक्टर में फिर बाद में क्या होता है, जो रिसर्च सामने आती है उसके बाद उस रिसर्च के बेसिस को इम्प्लीमेंट किया जाता है तो टू डेवलप प्रोजेक्ट या फिर कोई प्रोडक्ट बनाने के लिए, जिससे लोगों को क्या होता है, एक तो वो प्रोडक्ट मिल जाता है, इसी के साथ साथ काफ़ी सारे लोगों को एम्प्लॉयमेंट भी मिलती है, ठीक है। <clears throat> आपको नाम याद रखना है state university search excellence सर्व शॉ, ठीक है, ये याद रखेंगे। चलिए नेक्स्ट पे आते हैं, काफ़ी इंपॉर्टेंट न्यूज़ रहेगी ये भी। In a first all women navy crew completed surveillance mission over northern Arabian Sea, ठीक है, नॉर्दर्न अरेबियन सी में इन्होंने अपने सर्विलेंस मिशन पूरा किया और यहाँ पे आप पांच महिलाएं देख सकते हैं, इन्होंने ये सर्विलेंस मिशन पूरा किया। ये Indian I N A S three one five squadron की मेंबर रहेंगी। इसी के साथ साथ इन्होंने आप यहाँ पे देख सकते हैं पीछे एक एयरक्राफ्ट है, इस एयरक्राफ्ट का नाम है डॉर्नियर 225। इस एयरक्राफ्ट की मदद से ये सर्वेलेंस किया नॉर्दर्न अरेबियन सी का इन पांच महिलाओं ने मिलके, ठीक है। And this is a first of its kind independent maritime mission that showcased नारी शक्ति को इन्होंने अपना दर्शाया यहाँ पर, ठीक है। डॉर्नियर 228 एयरक्राफ्ट से, 225 नहीं, two two eight air, two two eight aircraft से, ठीक है, डॉर्नियर 228 एयरक्राफ्ट से। फिर आप यहाँ देख सकते हैं ये I N S three one four, I N A S three one four, यहाँ पे मैंने 315 लिखा है, 314 कर लीजिएगा यहाँ पे। तो ये जो ऑल वीमेन नेवी क्रू था जिन्होंने नॉर्दर्न अरेबियन सी में अपना सर्वेलेंस पूरा किया, ये I N A S three one four crew squadron से बिलोंग करती हैं। डॉर्नियर 228 एयरक्राफ्ट इन्होंने फ्लाई किया था, उसकी मदद से इन्होंने सर्वेलेंस पूरा किया। और इसी के साथ साथ आपको याद रखना है ये जो पांच वीमेन थी ना, इनकी कैप्टन कौन थी, वो थी लेफ्टिनेंट कमांडर आंचल शर्मा। इन्होंने आ, इनकी निगरानी में ये मिशन पूरा करा गया था, ठीक है। और ये I N S three one four जो स्क्वाड्रन है ये कहाँ पर है, ये आपके पोरबंदर गुजरात में है। चलिए नेक्स्ट पे आते हैं। नेक्स्ट हम बात करेंगे प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी जी के द्वारा अभी कुछ फाउंडेशन स्टोन ले किए गए हैं ऑफ श्रीमद राजचंद्र मिशन के धर्मपुर गुजरात में। अगर इनके मिशंस की बात करें जिन्होंने के लिए उन्होंने फाउंडेशन स्टोन ले किए हैं, वो तीन मिशन आपको बेसिक बेसिक याद रखने हैं। सबसे पहला है श्रीमद राजचंद्र हॉस्पिटल इन वालसद गुजरात में, ठीक है, हॉस्पिटल से रिलेटेड है ये, आपका हॉस्पिटल बनाया जाएगा पहला। दूसरा आ जाता है आपका एनिमल हॉस्पिटल बनाया जाएगा, श्रीमद राजचंद्र एनिमल हॉस्पिटल वलसाद गुजरात में। फिर तीसरा आ जाता है आपका Shrimad Rajchandra centre of excellence for women in Valsad, ये सेटअप किया जाएगा। तो तीन ये मिशन आपको बेसिक याद रखने हैं जो कि आपके श्रीमद रामचंद्र श्रीमद श्रीमद राजचंद्र मिशन के अंडर लॉन्च किए गए धर्मपुर गुजरात में by prime minister Narendra Modi ji, ठीक है। चलिए इसके साथ आप एक डायरेक्ट न्यूज़ याद रख सकते हैं कि मालदीव प्रेसिडेंट इब्राहिम मोहम्मद सोलिह ने भी इंडिया की 4 डे विजिट की। क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि कौन है प्रेसिडेंट मालदीव के, तो इब्राहिम मोहम्मद सोलिह इन्होंने प्रेसिडेंट रहेंगे मालदीव के।
नेक्स्ट हम बात करेंगे नेशनल हेल्थ अथॉरिटी ने पार्टनर किया क्वालिटी काउंसिल ऑफ इंडिया के साथ छः महीने के लिए for rate the health management information system and laboratory information management system को रेट करने के लिए, जिसको इंटीग्रेट किया गया है आयुष्मान भारत डिजिटल मिशन के साथ। आयुष्मान भारत डिजिटल मिशन क्या था? आपका हेल्थ अकाउंट प्रोवाइड किया जाएगा जहाँ पे आपकी सारी information related to your health वहाँ पे प्रोवाइड की जाएगी। अगर आप कोई टेस्ट कराते हैं, मान लो आपने ब्लड टेस्ट कराया, तो वो भी आपका हेल्थ अकाउंट में मेंशन किया जाएगा और उसकी रिपोर्ट जो होगी वो भी आपके हेल्थ अकाउंट में ही आ जाएगी। जिससे क्या होगा, कल को आप किसी डॉक्टर के पास जाते हैं तो आपकी पूरी हिस्ट्री, आपका हेल्थ रिकॉर्ड उस डॉक्टर के पास ईजिली अवेलेबल होगा और उसी के बेसिस पे वो आपको आगे मेडिकेशन प्रोवाइड कर सकेंगे। ठीक है, तो नेशनल हेल्थ अथॉरिटी ने पार्टनर किया क्वालिटी काउंसिल इंडिया के साथ छः महीने के लिए, ताकि आपका रेट किया जा सके हेल्थ मैनेजमेंट इंफॉर्मेशन सिस्टम को और लेबोरेटरी इंफॉर्मेशन मैनेजमेंट सिस्टम को, इसके सॉल्यूशंस भी प्रोवाइड किए जा सकें और इनको इंटीग्रेट किया जाएगा आयुष्मान भारत डिजिटल मिशन के साथ। ठीक है, याद रखिएगा, काफ़ी इंपॉर्टेंट रहेगा। नेक्स्ट पे आते हैं, तमिलनाडु के फॉरेस्ट डिपार्टमेंट ने अभी फर्स्ट ऑफ इट्स काइंड एक urban animal rescue centre setup किया है गिंडी नेशनल पार्क चेन्नई तमिलनाडु में। इंपॉर्टेंट, आपको क्या क्या याद रखना है कि किस स्टेट ने सबसे पहले ये एक urban animal rescue centre setup किया है, वो है तमिलनाडु ने, चेन्नई में करा है। ये सेंटर एनिमल रेस्क्यू सेंटर कहाँ सेटअप किया गया है? गिंडी नेशनल पार्क में सेटअप किया गया है, जो कि आपका नेशनल पार्क में है, जो कि आपका तमिलनाडु चेन्नई में है। ठीक है, याद रखिएगा ये आप। चलिए नेक्स्ट पे आते हैं। H D F C, H D F C ने रेज किया 1.1 बिलियन डॉलर का special loan for financing affordable housing projects. Affordable housing projects को लाने के लिए, उनको फाइनेंस करने के लिए एच डी एफ सी ने लिमिटेड ने 1.1 बिलियन डॉलर, जो कि अराउंड कुछ 8,700 करोड़ रुपए होते हैं, उतना फाइनेंस रेज किया है अमाउंट। ठीक है, from investors under the syndicate social loan facility at 3.3% coupon rate से। एच डी एफ सी ने रेज किया ये amount through external commercial borrowing, जो कि एक लार्जेस्ट सोशल लोन ग्लोबली है and first E C B loan deal out of India. इसी के साथ साथ आपको याद रखना है, जो लोन था was priced at 90 basis points over the secured overnight financing rate. ठीक, फिर इसी के साथ साथ जुलाई में आरबीआई ने इंक्रीज कर दी थी ईसीबी की जो लिमिट थी under the automatic route from 750 million to 1.5 billion dollar. इसी के तहत आप याद रखना H D F C limited 1.1 billion dollar raise कर पाई, वरना जो कैप थी वो क्या थी, 750 मिलियन यूएस डॉलर की। अगर H D F C limited की मैं बात करूं, चेयरपर्सन कौन रहेंगे? चेयरमैन है दीपक पारेख। दीपक पारेख। ये कब इस्टेब्लिश किया गया था? 1977 में इस्टेब्लिश किया गया था। मुंबई महाराष्ट्र में इनका हेडक्वार्टर रहेगा।
नेक्स्ट नेक्स्ट हम बात करेंगे मैक्स लाइफ इंश्योरेंस की। इनके द्वारा एक three in one protection plan launch किया गया है और ये जो three in one protection plan है ना, ये दो प्रोडक्ट्स को मिला के लॉन्च किया गया है। एक तो है मैक्स लाइफ का स्मार्ट सिक्योर प्लस प्लान और दूसरा है Max Life critical illness and disability health rider. इन दोनों को मिला के एक प्रोग्राम प्लान लॉन्च किया गया, एक इंश्योरेंस प्रोडक्ट लॉन्च किया गया मैक्स लाइफ इंश्योरेंस के द्वारा, जो कि है स्मार्ट सिक्योर इजी सॉल्यूशन। इसके अंडर ये एक three in one protection solution है जिसके अंडर आपका life cover, critical illness and disability as well as accidental cover को कवर किया जाएगा। ठीक, याद रखिएगा किनके द्वारा लॉन्च किया गया है ये, मैक्स लाइफ इंश्योरेंस के द्वारा ये three in one protection plan को लॉन्च किया गया। अगर मैं मैक्स लाइफ इंश्योरेंस की बात करूं तो एमडी एंड सीईओ कौन रहेंगे, वो हैं प्रशांत त्रिपाठी जी। और इसी के साथ मैं बात करूँ ये कब इस्टेब्लिश किया गया था, तो 2000 में इस्टेब्लिश किया गया था। हेडक्वार्टर कहाँ रहेगा इसका, न्यू दिल्ली में। नेक्स्ट नेक्स्ट हम बात करेंगे एडी पोर्ट्स ग्रुप ने टाई अप किया Adani ports and special economic zone limited के साथ। इन्होंने एक मिलकर एक एमओयू साइन किया for joint infrastructure development investment in Tanzania. Tanzania में जॉइंट इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट के लिए एडी पोर्ट्स ग्रुप ने टाई अप किया Adani ports and special economic zone के साथ। इससे क्या होगा, जैसे ये वहाँ पे इन्वेस्टमेंट करेंगे, वहाँ पे इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलप करेंगे, वहाँ पे पोर्ट्स बनाएंगे, तो वहाँ पे जो आवाजाही है वो बढ़ जाएगी। इवन जैसे इंडिया की कंपनी है ये अडानी पोर्ट्स, तो इससे क्या होगा, इंडिया और अफ्रीका के रिलेशनशिप बढ़ जाएंगे। और क्या होगा, जैसे वहाँ से फिर एक्सपोर्ट इंपोर्ट शुरू हो जाएगा, तो नॉट जस्ट इंडिया, इवन जो दूसरे देश की कंपनी है वहाँ पे आके निवेश करने लगेगी, इन्वेस्ट करने लगेगी। उससे क्या होगा कि उस लोकल एरिया की, उस पर्टिकुलर एरिया में आसपास डेवलपमेंट बढ़ जाएगी, वहाँ पे रिहाइश बढ़ जाएगी और वहाँ पे फिर अच्छी फैसिलिटीज़ प्रोवाइड होने लग जाएंगी लोगों को। ठीक है, तो याद रखना एडी पोर्ट्स ग्रुप ये बेस्ड है अबू धाबी यूएई की कंपनी। इन्होंने एक एमओयू साइन किया है अडानी पोर्ट्स के साथ and special economic zone limited के साथ, ताकि एक जॉइंट इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट की जा सके इन टंजानिया। हाईली इंपॉर्टेंट, याद रखिएगा। नेक्स्ट हम अवार्ड की बात करेंगे। फ्रेंच गवर्नमेंट के द्वारा इंडियन पब्लिशर कनन सुंदरम को अवार्ड से सम्मानित किया गया, जिसका नाम है शेवलियर अवार्ड। ठीक है, इसी अवार्ड को the knight of the order of the merit से भी जाना जाता है और ये प्रेसिडेंट ऑफ फ्रांस के द्वारा ही इनको सम्मानित किया गया था इस अवार्ड से। तो ये कौन है, इंडियन पब्लिशर कनन सुंदरम, जिनको शेवलियर अवार्ड या फिर the knight of the order of the merit से सम्मानित किया गया। नेक्स्ट नेक्स्ट हम बात करेंगे डीआरडीओ। डीआरडीओ के द्वारा टेस्ट की गई और डीआरडीओ के द्वारा ही डेवलप की गई एंटी टैंक गाइडेड मिसाइल, जिसको टेस्ट किया गया था using the main battle tank, जिसका नाम रहेगा अर्जुन। आप यहाँ पे पिक्चर में जो टैंक देख रहे हैं ये अर्जुन टैंक है। इसी की मदद से आपका laser guided anti tank guided missile को टेस्ट किया गया था using the main battle tank Arjun, जो कि डेवलप की गई थी डीआरडीओ के द्वारा और टेस्ट भी की गई डीआरडीओ के द्वारा ही। ठीक है, अगर मैं डीआरडीओ की बात करूं तो चेयरमैन कौन रहेंगे, जी सतीश रेड्डी जी। हेडक्वार्टर कहां पर है इसका, न्यू दिल्ली में।
चलिए नेक्स्ट पे आते हैं। नेक्स्ट हम बात करेंगे साउथ कोरिया की। साउथ कोरिया के द्वारा अभी फर्स्ट मून मिशन को लॉन्च किया गया जिसका नाम है दनूरी। दनूरी मिशन को लॉन्च किया गया। दनूरी को स्पेस में लिया या किस रॉकेट ने इसको लॉन्च कराया, वो है स्पेस एक्स का फैल्कन 9 रॉकेट की मदद से इसको स्पेस में ले जाया गया दनूरी को। ठीक है, दनूरी का मतलब क्या होता है? इंजॉइंग द मून. और ये क्वेश्चन पूछा जाएगा कहाँ से लॉन्च किया गया, तो केप कैनेवरल फ्लोरिडा से इसको लॉन्च किया गया था। ये दनूरी किस कंट्री का है? दनूरी आपका किस कंट्री का मिशन रहेगा? साउथ कोरिया का ये मिशन रहेगा। और एक चीज़ और, ये नासा एंड कारी, कारी क्या है? कोरिया एरोस्पेस रिसर्च इंस्टीट्यूट, इन दोनों की मदद से मिलके ये बना है कारी एंड नासा की मदद से इस मिशन को लॉन्च किया गया दनूरी को। ठीक है, दनूरी को स्पेस में लॉन्च किया गया और किसकी मदद से? स्पेस एक्स के फैल्कन 9 रॉकेट की मदद से, और कहाँ से? केप कैनेवरल से इसको लॉन्च किया गया। ठीक है, चलिए नेक्स्ट, काफ़ी इंपॉर्टेंट रहेगा फ्रेंड्स, ये याद रखिएगा। यह है चाइना के द्वारा एक terrestrial ecosystem carbon monitoring satellite launch की गई है। जैसा नेम सजेस्ट कर रहे हैं कि कार्बन मॉनिटरिंग सैटेलाइट, ये कार्बन मॉनिटरिंग सैटेलाइट क्या है कि आपके एनवायरनमेंट में कितना कार्बन है, कहाँ से ये कार्बन आ रहा है, क्यों आ रहा है, इस कार्बन को हम कैसे आ, कम कर सकते हैं, क्या इसके फैक्टर हो सकते हैं, ठीक है, इसका इम्पैक्ट क्या पड़ रहा है ह्यूमंस पे, नॉट जस्ट ह्यूमंस, इसका एनवायरनमेंट पे क्या इफेक्ट पड़ रहा है, प्लांट स्पीशीज़ पे, एनिमल स्पीशीज़ पे क्या इफेक्ट पड़ रहा है, इन सारी चीज़ों को पढ़ने के लिए, इन सारी चीज़ों पे रिसर्च करने के लिए ये चाइना के द्वारा एक terrestrial ecosystem carbon monitoring satellite को लॉन्च करा गया। काफ़ी इंपॉर्टेंट, याद रखिएगा। ठीक है, बहुत अच्छा क्वेश्चन है, पूछे जाने के पूरे चांस रहेंगे इस क्वेश्चन के कि terrestrial ecosystem carbon monitoring satellite को किस कंट्री के द्वारा लॉन्च किया गया था, तो ये चाइना के द्वारा लॉन्च किया गया था। ठीक है, और ये फोर थर्टीएथ मिशन रहेगा लॉन्ग मार्च सीरीज़ का। इसी के साथ क्वेश्चन पूछ लेगा आपसे कि किस मदद से आप, किस रॉकेट की मदद से ये terrestrial ecosystem carbon monitoring satellite को लॉन्च किया गया चाइना के द्वारा, तो वो था लॉन्ग मार्च फोर बी रॉकेट। ठीक है, लॉन्ग मार्च फोर बी रॉकेट। और इसी का terrestrial ecosystem carbon monitoring satellite का एक और नाम याद रख सकते हैं आप, T E C I S one, T E C I S one, ये आपके रॉकेट का इस terrestrial ecosystem carbon monitoring satellite का नाम रहेगा, T E C I S one. इन्हीं के साथ चाइना की अगर हम बात करें, चाइना का ही आपका याद रखना है कि वो कौन सी कंट्री है जो खुद का एक अपना स्पेस स्टेशन बना रही है, वो है टाइगोंग स्पेस स्टेशन। ठीक, नेक्स्ट नेक्स्ट पे आ जाते हैं। असम के द्वारा चार एमओयू साइन किए गए हैं एच सी एल, वॉलमार्ट और फ्लिपकार्ट के साथ। याद रखिएगा ये किस लिए होंगे, आपके various projects such as including skilling the youth, youth को स्किल प्रोवाइड करने के लिए, exporting local products, local products को एक्सपोर्ट करने के लिए, creating talent for the e commerce supply chain, e commerce supply chain में टैलेंट लाने के लिए, लोगों को अवेयर कराने के लिए इन चीज़ों के बारे में ये लॉन्च किया गया। इवन अगर आपको एक और चीज़ याद रखनी है, नॉर्थ ईस्टर्न रीजन को एग्रीकल्चर हब बनाने के लिए बात की जा रही है। गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने प्लान्स लॉन्च किए हैं। रीज़न बीइंग कि जो आपका नॉर्थ ईस्टर्न रीजन है, जो आपकी सिक्स सिस्टर्स होती, सेवन सिस्टर्स होती हैं, वहाँ से आप बांग्लादेश, भूटान, चाइना, म्यांमार, नेपाल, इन कंट्रीज़ को ईजिली टारगेट कर सकते हैं। आप यहाँ से जो लॉजिस्टिक्स हो जाएगी वो बहुत ईजी हो जाएगी और easily in north eastern region से आप इन कंट्रीज़ में ईजिली एक्सपोर्ट कर पाएंगे। इवन काफ़ी सारी कंपनीज़ ने वहाँ पे अभी एक्सपोर्ट शुरू भी कर दिया है एग्रीकल्चर का, ठीक है। मतलब वहाँ पे काफ़ी सारी कंपनीज ऐसी हैं जो अपना प्रोड्यूस उगाती हैं और वहीं के वहीं फिर उनको एक्सपोर्ट भी कर देती हैं। फीजेबल यही है, ऐसा नहीं कर सकते हम कि अगर हमें बांग्लादेश, भूटान, चाइना, म्यांमार और नेपाल को टारगेट करना है और जो हम हमारा एग्रीकल्चर फील्ड है वो हमने लगा दिया गुजरात में, तो गुजरात से आपको वहाँ पे जाने में आप समझ सकते हैं लॉजिस्टिक्स में कितनी ज़्यादा दिक्कत होने वाली है। आपकी जो लॉजिस्टिक्स कॉस्ट होगी वो बहुत ज़्यादा बढ़ जाएगी। तो नॉर्थ ईस्टर्न में सेटअप करने का reason, one of the main reason यही है कि एक तो लॉजिस्टिक कॉस्ट बहुत कम हो जाएगी इससे। नेक्स्ट, नेक्स्ट हम बात करेंगे उत्तर प्रदेश गवर्नमेंट ने प्लान किया to double down the income of farmers under Panch Amrit Yojana. ये पंच अमृत योजना क्या है ये आपको याद रखना है। पंच, पहले तो क्वेश्चन ऐसे ही पूछ लेंगे कि किस योजना के अंडर गवर्नमेंट ऑफ गुजरात ने प्लान किया कि हम फार्मर्स की इनकम को डबल कर देंगे, तो वह पंचमृत योजना, पंच अमृत योजना। अब इससे क्या होगा कि जैसे हम देखते थे पराली भी जला देते थे, तो जो शुगर केन होता है, हमें जानते हैं उत्तर प्रदेश में शुगर केन बहुत होता है, तो शुगर केन के पत्तों को भी पहले जला दिया करते थे, हम पेस्टिसाइड्स यूज़ करते थे। इन चीज़ों को ना करके जो शुगर केन के पत्ते हैं उसी को एज अ खाद की तरह यूज़ किया जाएगा, ठीक है। फर्टिलाइज़र्स यूज़ नहीं किए जाएंगे जिससे आपकी सॉइल भी ख़राब होती है। तो इनडायरेक्टली हम कहें तो ऑर्गेनिक चीज़ हो गई है कि शुगर केन के जो पत्ते हैं वही अगर हम खाद की तरह यूज़ करेंगे तो उससे क्या होगा, तो जो सॉइल की फर्टिलिटी है उसमें इंप्रूवमेंट आएगी। और इसी के साथ not just this, यही नहीं, सरकार ने जो आपका मतलब गवर्नमेंट ऑफ यूपी ने जो शुगर केन का सपोर्ट प्राइस है उसको भी हाई कर दिया by three fifty rupees in advance of the last crushing season, जो कि पहले था 340 और जो अनसूटेबल स्पीशीज़ है शुगर केन की उसके लिए था 335, ठीक है। तो हम कह सकते हैं इन कुछ इनिशिएटिव की मदद से यूपी सरकार ने बोला कि हम जो फार्मर्स की इनकम है उसको डबल कर देंगे अंडर पंच अमृत योजना। तो डायरेक्ट क्वेश्चन पूछ सकते हैं कि पंच अमृत योजना किस स्टेट की योजना है या किस सरकार के द्वारा लॉन्च की गई थी, तो पंच अमृत योजना ये गवर्नमेंट के यूपी के द्वारा लॉन्च की गई थी, ठीक है। फिर इसी पंच अमृत योजना के अंडर आपको याद रखना है एक उत्तम शुगरकेन, उत्तम शुगरकेन फार्मर अवार्ड, I repeat, Uttam sugarcane farmer award से सम्मानित किया जाएगा अंडर दिस पंच अमृत स्कीम के अंडर। ठीक है, तो क्वेश्चन ये भी पूछ सकता है कि उत्तम शुगर केन फार्मर अवार्ड किस स्टेट में दिया जाएगा, किस स्टेट के द्वारा दिया जाएगा, तो यूपी के द्वारा इस अवार्ड से सम्मानित किया जाएगा फार्मर्स को। फिर ऑब्जेक्टिव देख लेते हैं। The scheme has been combined objective of reducing cost, cost कम करने के लिए, सेविंग वाटर मतलब पानी बचा के, maximum use of subtle and the leaves of sugar cane, sparing use of fertilizers and pesticides, और इनका फेस्ट फर्टिलाइजर्स और पेस्टिसाइड्स का यूज़ कम करके जो हमारा सबटल होता है और जो हमारा शुगर केन की पत्तियाँ होती हैं उसको एज अ खाद यूज़ करने की यहाँ पे बढ़ावा दिया जाएगा फार्मर्स को। ड्रिप इरिगेशन पे फोकस किया जाएगा ताकि हम पानी बचा सकें। ठीक है, क्रॉप रोटेशन की बात की जाएगी यहाँ पर। ठीक, चलिए नेक्स्ट पे आते हैं। नेक्स्ट हम बात करेंगे अरुणाचल के द्वारा अभी एक अप्रूवल दिया गया कि उनका जो एक ग्रीन फील्ड एयरपोर्ट वो अंडर कंस्ट्रक्शन है, वो आपका 15 अगस्त 2022 को ऑपरेशनल हो जाएगा। कुछ 2000 लोगों का ये यहाँ पे as at the peak time, मतलब कुछ दो सौ, दो हज़ार नहीं, 200 पैसेंजर्स को ड्यूरिंग पीक आवर्स ये अकोमोडेट कर सकता है। इसमें आपको याद रखना है जो एयरपोर्ट का नाम रखा गया है वो क्या रखा गया है, डोनी पोलो। ठीक है, डोनी पोलो ये आपका नेमिंग रखा नेम है एयरपोर्ट का, जो कि कहाँ पर है, अरुणाचल के ईटानगर में, डोनी पोलो। ठीक है, काफ़ी इंपॉर्टेंट याद रखना। इसी के साथ साथ फ्रेंड्स एक चीज़ और आपको याद रखनी है, then the airport will be able to accommodate 200 passengers during peak hours and will be the first in Arunachal Pradesh with a runway of 2300 metre suitable for operating Boeing 747, जो कि one of the largest passenger aircraft रहेंगे। इसी के साथ हाईलाइट देखें तो the name of the airport will symbolize the age old transition and rich cultural heritage of Arunachal Pradesh. This will also showcase the people's age old indigenous reverence on the sun that is Donia and the moon that is Polo. तो इसका जो नेम है डोनी पोलो, तो डोनी पोलो का मतलब क्या हो गया, डोनी का मतलब सन और पोलो का मतलब मून। नेक्स्ट, नेक्स्ट हम बात करेंगे आंध्र प्रदेश गवर्नमेंट की। आंध्र प्रदेश गवर्नमेंट ने कभी एमओयू साइन किया है national institute for smart governance के साथ। इससे क्या होगा आपका, under this agreement NISG will assist the Andhra Pradesh government in preparation and development of an integrated land management system, ताकि आपकी बाउंड्रीज फिक्स की जा सके। जैसे हमने देखा था कि पहले क्या होता है, डिजिटाइजेशन हुई थी लैंड की, कि अगर ये पैच ऑफ लैंड है तो ये ए के नाम है, ये बी के नाम है, ये सी के, ये डी के, ये ई के, ये एफ के, तो एक प्रॉपर तरीके से फिक्सिंग हो सके बाउंड्रीज़ की। एंड ऐसा ना हो कि ए के नाम जो लैंड है वो बी के नाम भी कर दी और सी के नाम भी कर दी, मल्टीपल ओनर्स ना हो जाए। इसी वजह से एक रीसर्वे कराया गया है जिसकी वजह से आपका पूरा आपकी जो फिक्सिंग है बाउंड्रीज़ की की जाएगी। और इसी के अंडर आपको याद रखना है एक क्यू आर कोड QR code based smart title card provide किया जाएगा, जिसके बेसिस पे ये ये बता सकेंगे कि सो एंड सो लैंड ये आपकी उस इंडिविजुअल पर्सन की ओनर है। जैसे आपका आधार कार्ड होता है तो वो आधार कार्ड का नंबर क्या बताता है कि वो आपकी आइडेंटिटी है, वो इंडिविजुअल आपके, आपका ही एक आइडेंटिटी कार्ड है। तो ऐसे ही ये जो QR code based smart title card होगा ये बताएगा उस लैंड ओनर के बारे में ऑफ दैट पर्टिकुलर प्रॉपर्टी। ठीक है, ये स्कीम किसके अंडर और ये जो क्यूआर कोड है ये किसके अंडर लॉन्च किया गया है? वाई एस आर जगन्ना स्वास्थ्य भूहु हाकू भूहु रक्षा स्कीम के अंडर इसको लॉन्च करा गया है। ठीक है, चलिए अब जल्दी से एक बार वन करंट वन लाइनर फॉर्मेट में सारे रिवाइज कर देते हैं। सेंटर ने लॉन्च किया state university research excellence scheme to create robust research and development ecosystem. Indian navy ने एक ऑल वीमेन क्रू कंप्लीट किया, नॉर्दर्न सर्वेलेंस पूरा किया नॉर्दर्न अटलांटिक ओशन का यूजिंग डॉर्नियर 228 एयरक्राफ्ट। ये three I N A S Indian naval squadron 314 से बिलोंग करती हैं, जो कि पोरबंदर गुजरात में है। प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी ने इनॉग्रेट किया and laid the foundation of various projects in Valsad Gujarat. Highlights of president मैंने बताया था, प्रेसिडेंट ऑफ मालदीव का क्या नाम याद रखना आपको, इब्राहिम मोहम्मद सोली, जिन्होंने भी विजिट किया। फिर एनएचए ने पार्टनर किया क्यूसीआई के साथ to accredit health solutions integrated with Ayushman Bharat digital mission. Tamil Nadu के फॉरेस्ट डिपार्टमेंट ने सेटअप किया first of its kind urban animal rescue centre, कहाँ पर? गिंडी नेशनल पार्क में, जो कि कहाँ पर है? तमिलनाडु चेन्नई में। फिर यूनियन रेल मिनिस्टर ने इनॉग्रेट किया बड़ी सदरी Mavli gauge converted rail section को। एचडीएफसी ने रेज किया 1.1 बिलियन डॉलर का social loan for financing affordable housing projects. Max Life Insurance ने लॉन्च किया three in one protection plan that is smart secure easy pay. ये आपके लाइफ से रिलेटेड लाइफ इंश्योरेंस है, आपकी कोई बीमारी हो जाती है उसका या फिर डेथ से रिलेटेड भी आपका प्रोवाइड किया जाएगा। एडी ग्रुप ने और अडानी पोर्ट्स ने and special economic zone limited ने एक एमओयू साइन किया for the joint infrastructure investment in Tanzania. French government ने ऑनर किया इंडियन पब्लिशर कनन सुंदरम को विद शेवलियर अवार्ड से। डीआरडीओ इन्होंने एक टेस्ट किया एंड डेवलप किया laser guided anti tank missile को, और इस मिसाइल को कहाँ से टेस्ट फायर किया गया है? अर्जुन टैंक से टेस्ट फायर किया गया। साउथ कोरिया ने लॉन्च किया its first spacecraft to moon जिसका नाम है Danuri. Cape Canaveral space station Florida से इसको लॉन्च किया, केप कैनेवल फ्लोरिडा से इसको लॉन्च किया गया था। फैल्कन 9 रॉकेट की मदद से इसको स्पेस में लिया गया। फिर चाइना ने लॉन्च किया अपना एक terrestrial ecosystem carbon monitoring satellite, काफ़ी इंपॉर्टेंट, लॉन्ग मार्च 4 भी रॉकेट से इसको स्पेस में लॉन्च किया गया था। असम गवर्नमेंट ने साइन किए 4 MOUs with HCL, Walmart, Flipkart on various fields. UP government ने एक प्लान लॉन्च किया जिसका नाम है पंचमूर्त योजना। ये पंच अमूर्त पंचमूर्त योजना ये क्या रहेगा, इसके अंडर फार्मर्स की जो आपकी इनकम है उसको डबल करने की बात की गई। कैसे कि हम एक तो पानी सेव करेंगे ड्रिप इरिगेशन से, और इसी के साथ साथ जो आपका खाद होती है, हम फर्टिलाइजर्स और पेस्टिसाइड्स का ना के बराबर यूज़ करेंगे और यहाँ पे जो शुगर केन की लीव्स होती हैं उनको जलाए जलाने की जगह हम उसको खाद की तरह यूज़ करेंगे। फिर अरुणाचल प्रदेश ने अप्रूव किया naming of the under construction greenfield airport as Donyi Polo airport, जो कि ईटानगर में है। डोनी का मतलब सन, पोलो का मतलब मून। आंध्र प्रदेश गवर्नमेंट ने साइन किया एक एमओयू विद एनआईएसजी, याद रखिएगा कि लैंड की मेजरिंग के लिए कि एक ही लैंड किसी दो व्यक्ति के नाम ना हो, बाउंड्री मेजर करने के लिए, लैंड का डिजिटाइजेशन करने के लिए ये एक एमओयू साइन करा गया। ठीक है फ्रेंड्स, अब आ जाते हैं आपके होमवर्क पे। Which union ministry implemented the Saksham Anganwadi Poshan 2.0 scheme? दूसरा question, nationally determined contribution which is in seen in the news recently is a term related to which field? तीसरा, किस स्टेट ने लॉन्च किया chief minister's equal education relief assistance and grant scheme जिसका नाम है चिराग स्कीम। चौथा, as of August how many startups are registered in India, कितने स्टार्टअप्स रजिस्टर किए गए। पांचवा, Vedanthangal bird sanctuary and Koonthankulam bird sanctuary ये किस स्टेट में लोकेटेड है जिनको भी रामसर साइट डिक्लेयर किया गया था। आपको फिर ये भी बताना है कि total number of Ramsar sites India में कितनी है। मैंने बताया था आपको पहले कितनी थी, 49, फिर कुछ ऐड की गई, फिर उसके बाद एक सर्टेन नंबर हो गया और इस सर्टेन नंबर के बाद 10 और ऐड करी गई थी। तो अब आप मेरे को इजी कर दिया मैंने आपको बताना कि आप ये भी बताइएगा इसी क्वेश्चन के साथ ही साथ कि अब total number of Ramsar sites कितनी है। ठीक है friends, so that's all for the day friends. अगर आपको सेशन पसंद आया तो वीडियो को लाइक कर देना और इसी के साथ साथ आपको हमारा टारगेट पता ही है 15,000 व्यूज़ को अटेन करना, तो इसके लिए आपको क्या करना पड़ेगा, व्हाट्सएप ग्रुप पे इस वीडियो को शेयर ज़रूर कीजिए and let your friends, relatives and cousins know कि AffairsCloud one stop solution है for all the current affairs. That's all for the day friends, thank you and have a nice day.
That's all for the day friends, ये हमारी वीडियो थी। आई होप आपको वीडियो पसंद आई होगी। इसी के साथ साथ फ्रेंड्स आप हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं, आप टेलीग्राम चैनल पे जाके हमें फॉलो कर सकते हैं। एंड इसी के साथ साथ अगर आपको कोई भी प्रॉब्लम आ रही है या तो पेमेंट में या हमारे कोर्सेज के साथ, तो आप हमें कॉन्टैक्ट कर सकते हैं एट द नंबर 7677333862, या फिर आप हमारी मेल आईडी पे हमें मेल कर सकते हैं एंड I will make sure कि आपकी जो प्रॉब्लम है उसको जल्दी से जल्दी सॉल्व किया जाए। इसी के साथ साथ आप हमारे इंस्टाग्राम हैंडल AffairsCloud underscore official को फॉलो कर सकते हैं। कोड और याद रखना वो है VIKAS10। अगर आपको 10% का एक्स्ट्रा डिस्काउंट चाहिए तो आप VIKAS10 का कोड यूज कर सकते हैं, आपको क्रैक 10 के अलावा 10% का डिस्काउंट यहाँ पे मिलेगा। और इसी के साथ साथ अगर आपको कोई भी इश्यू आ रहा है हमारी एप्लीकेशन से रिलेटेड, वेबसाइट से रिलेटेड, या आपका कोर्स परचेज नहीं हो रहा, या आपका कोर्स परचेज हो गया, पैसे कट गए हैं, या कोई भी इशू आ रहा है, तो आप हमें कॉन्टैक्ट कर सकते हैं एट द नंबर 9677333862, या फिर आप मेल कर सकते हैं support@affairscloud.com पे। एंड आई मेक श्योर हमारा रिप्रेजेंटेटिव आपको जल्दी से जल्दी आपको रीच करेगा एंड आपकी प्रॉब्लम को सॉल्व करेगा।